नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, एक बार फिर हाजिर हुए हैं बड़े अपडेट के साथ लाखों कर्मचारी और पेंशन भोगियों के लिए। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही अच्छी खबर निकलकर सामने आ रही है। रिटायरमेंट की उम्र और पेंशन की राशि में ज़बरदस्त इजाफा। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। हम आपको इस वीडियो के माध्यम से डिटेल से बताएँगे, तो जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज और पेंशनर से संबंधित न्यूज आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच सके। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पीएम की जो आर्थिक सलाहकार समिति ने यह प्रस्ताव दिया है कि देश की रिटायरमेंट की जो उम्र है बढ़ाई जाने के साथ ही यूनिवर्सल पेंशन सिस्टम भी शुरू किया जाना चाहिए। तो दोस्तों, इसमें हम आपको बताते हैं कि सरकार केंद्रीय कर्मचारी को जल्द ही खुशखबरी दे सकती है। कर्मचारियों के रिटायरमेंट की उम्र और पेंशन की राशि बढ़ाने पर सरकार विचार कर रही है। प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार समिति की तरफ से ये प्रस्ताव भेजा गया है। इससे देश में लोगों के काम करने की उम्र सीमा बढ़ाए जाने की बात की गई है। साथ ही पीएम की आर्थिक सलाहकार समिति ने कहा है कि देश में रिटायरमेंट की उम्र बढ़ाने के साथ यूनिवर्सल पेंशन सिस्टम भी शुरू किया जाना चाहिए। इसमें दोस्तों रिपोर्ट के अनुसार बताते हैं, सुझाव के तहत कर्मचारी को हर महीने कम से कम दो हज़ार रुपये का पेंशन दिया जाना चाहिए। और जो आर्थिक सलाहकार समिति ने देश में सीनियर सिटीजन की सुरक्षा के लिए बेहतर व्यवस्था देने की सिफारिश की है, इससे पेंशन को काफ़ी हद तक सुविधा मिलेगी। इसके साथ ही साथ जो स्किल डेवलपमेंट पर भी जरूरी है। अगर आप कामकाजी उम्र की आबादी को बढ़ाना है तो इसके लिए सेवानिवृत्ति की उम्र को बढ़ाने की सख्त जरूरत है। सामाजिक सुरक्षा प्रणाली पर दबाव को कम करने के लिए ऐसा किया जा सकता है। रिपोर्ट में 50 साल से ऊपर के व्यक्तियों के लिए भी स्किल डेवलपमेंट की बात की गई है। दोस्तों, सरकार ने जो नीतियां बनाई है, केंद्र और राज्य सरकारों को ऐसी नीतियां बनानी चाहिए जिससे कौशल का विकास किया जा सके। और इस प्रयास में असंगठित क्षेत्र, दूर दराज के इलाकों में रहने वाले रिफ्यूजी प्रवासियों का भी शामिल किया गया है, जिसके पास ट्रेनिंग हासिल करने के साधन नहीं होते हैं, लेकिन उनका ट्रेड होना जरूरी है। ऐसे में किसी भी विभाग के दक्ष लोगों की कमी नहीं होती। दोस्तों, हम आपको बता दें, वर्ल्ड पॉपुलेशन जो प्रोस्पेक्ट 2019 की रिपोर्ट के अनुसार साल 2050 तक भारत में करीब 32 करोड़ सीनियर सिटीजन हो जाएंगे, यानी कि देश की आबादी करीब 19.5 फीसदी व्यक्ति सेवानिवृत्ति की कैटेगरी में, या फिर कहें कि साल 2019 में भारत की आबादी करीब 10 फीसदी या 14 करोड़ लोग सीनियर सिटीजन की कैटेगरी में हैं।
दोस्तों, ये थी आज की हमारे लेटेस्ट अपडेट। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बड़े अपडेट के साथ। तब तक के लिए दोस्तों आप सभी को हमारी ओर से जय हिंद, जय जवान, जय किसान।